हेलो गाइस, वेल्कम बाक टो चैनल PCMB Digital Guru Kul तो बिटा क्लास 6 की हिंदी की हम वर्कशिट 5 कर रहे हैं 20 जुलाई की इस क्लास की बाकी वीडियो देखने के लिए अप मारी प्रेलिस्ट को देख सकते हैं तो मनोज ने दो सोहन के साथ दिल्ली में क्या देखा भई माले जी मनोज है सोहन इनने कुतव मिनार देखा और इसकी बनावट रुचाई देखकर वे दंग रहे और वहां उन्हें आइस क्रीम खाई और चॉकलेट खाई उपर के वाकियों में जो हमने मार्ग किया हुआ है मनोज और सोहन ये तो प्राणियों के नाम है दिल्ली स्थान है आइस क्रीम चॉकलेट इत्याजी जो हम बात कर रहे हैं वो वस्तु है और बनावट और रुचाई क्या है भावों के नाम है और ये सभी क्या है संग्या जिसमें कोई व्यक्ति वस्तु प्राणिया स्थान आ जाता है अब आपको नीचे जो पिताजी बजार से फल लाए इसमें से बताना है कि संग्या कौन से है तो मार्ग कर देता हूँ आप अराम से कर सकते हैं फिर कि पिताजी और बाजार ये दुनों क्या है बिटा संग्या है और फल भी हो वो एक वस्तु है तो वो भी क्या है संग्या ही है तो इन तीनों का आप लिख लिजेगा पिताजी बजार और फल दूसरे में बात करते हैं तो भारत और धोज प्यारा एक भाव है कि बहुत प्यारा है तो भारत हो गया धोज हो गया वो भी इसमें आ सकता है कुतब मिनार दिल्ली में स्तित है तो कुतब मिनार और दिल्ली ये भी हो गई बात इसमें प्यारा हो गया जैपुर सुन्दर शहर है तो जैपुर सुन्दर शहर मेरा विद्याले सबसे अच्छा है तो विद्याले क्या है विद्याले और अच्छा ठेक है तो ये कि कौन कौन से जो हैं संग्या वाले शब्द हैं तो देखें भी कौन कौन से हैं तो भई इसमें से सूर्य एक संग्या है प्रेम एक संग्या है अच्छाई एक संग्या है जैसे मैंने उपर आपको पताया अच्छा उसके बाद अमरित सर एक जगय का नाम है ये एक संग्या है रामायन एक संग्या है जैपुर एक संग्या है गणेश क्या है वो भी एक संग्या है ठीक है बटा तो ये सारे words जो हैं हमें ध्यान से करने थे and I hope हमने सबने इसको बहुत ध्यान से किया भी होगा और अगर ये कर लिया है तो इसके साथ जो हमारी worksheet है वो पूरी हो जाती है दोस्तों और मैं उमीर करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हमें support करते रहें Thank you so much for watching our video friends and take care of yourself